तो भाई आज हम बात करेंगे जुलाई मंथ के सिस्टम लॉन्चर के एक नए अपडेट के बारे में। और एक बात, ये आपको स्टेबल सिस्टम लॉन्चर का अपडेट देखने को मिलता है। रियलमी ने इससे पहले भी आपको सिस्टम लॉन्चर के काफी सारे अपडेट्स प्रोवाइड करवाए थे, लेकिन उनके अंदर कोई नया फीचर ऐड नहीं हुआ था, तो उनके बारे में मैंने आपको वीडियो बना करके नहीं बताया। लेकिन आज फाइनली रियलमी ने जुलाई मंथ का सिस्टम लॉन्चर का जो नया अपडेट है वो रिलीज कर दिया और इसके अंदर आपको काफी सारे नए फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। तो आज की इस वीडियो में इसी सिस्टम लॉन्चर के नए अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक वॉच करना। एंड इस टाइप की वीडियो अगर आपको फ्यूचर में और चाहिए तो नीचे आपको लाल का बटन देखने को मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ बेल आइकन को आप लोग ऑल पे प्रेस कर सकते हो। इस वीडियो के ऊपर 500 लाइक्स का टारगेट रखते हैं, आई होप आप लोग कंप्लीट करवा दोगे। सो लेट्स बिगिन. अब दोस्तों बात की जाए सिस्टम लॉन्चर के नए अपडेट के बारे में, बट उससे पहले आप लोग सिस्टम लॉन्चर का जो वर्जन है वो एक बार चेकआउट कर लें। इसके लिए सिंपली आपको जाना है सेटिंग के अंदर, ऐप के सेक्शन को ओपन करो एंड ऐप मैनेजमेंट को जो सेक्शन है इसको आप लोगों ने सिंपली ओपन करना है एंड सिस्टम लॉन्चर को फाइंड करो। एंड अगर आप लोग सिस्टम लॉन्चर का वर्जन चेकआउट करें तो आप लोगों को 12.1.01 देखने को मिलता है। पहले आप लोगों को वर्जन 12.0.50 देखने को मिलता था, लेकिन नए अपडेट के अंदर रियलमी जो वर्जन है वो भी चेंज किया है। एंड आप लोग भी अपने सिस्टम लॉन्चर को इस वर्जन के ऊपर अपडेट कर लेना, तभी जो फीचर्स मैं आपको बताऊंगा वो आपको आपके डिवाइस के अंदर देखने को मिलेंगे। अब दोस्तों बात की जाए सबसे पहले फीचर के बारे में तो वो आपको देखने को मिलता है स्मार्ट असिस्टेंट। सिस्टम लॉन्चर के इस नए अपडेट के अंदर आपको स्मार्ट असिस्टेंट भी सपोर्टेड देखने को मिलेगा, साथ में स्टेप ट्रैकर क्विक फंक्शन जो है ये भी आपको वर्किंग देखने को मिलते हैं एंड इनको कस्टमाइज करने के जो फीचर्स हैं वो भी आपको देखने को मिलेंगे। साथ में अगर आपके डिवाइस में जो गूगल का गूगल फीड है उसको आप लोग रिप्लेस कर सकते हो रियलमी के स्मार्ट असिस्टेंट से, और realme UI 3.0 के अंदर भी ये प्रॉपर तरीके से वर्क करता है। और ये जो सिस्टम लॉन्चर है smart assistant and Google feed दोनों को सपोर्ट करेगा। अब दोस्तों अगले फीचर की बात करें तो वो आपको हल्का सा एक यूआई का चेंजेस देखने को मिलेगा। जैसे आप लोग अपनी स्क्रीन को पिंच करोगे और अगर आप लोग चेंजेस देखें तो यहाँ पर आपको जो बार देखने को मिलती थी उसके साइड में आप लोगों को स्ट्रोक देखने को मिल जाती है, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर कोई भी स्ट्रोक देखने को नहीं मिलती। ये हल्का सा आपको यूआई का जो चेंजेस है रियलमी ने इस अपडेट के अंदर इंप्लीमेंट किया है। दोस्तों बात की जाए अगले फीचर के बारे में तो वो आपको देखने को मिलेंगे home screen and lock screen section के अंदर। सबसे पहले आप लोगों को ऐप ड्रॉ की जो सेटिंग है वो भी इस सिस्टम लॉन्चर के अपडेट के अंदर वर्किंग देखने को मिलती है। आपको personalize, show app suggestion, display keyboard, साथ में add apps to home screen के जो फीचर्स हैं वो भी देखने को मिल जाएंगे। लेकिन एक नया फीचर रियलमी ने इंट्रोड्यूस किया है वो रहा क्रोशियल वॉलपेपर का। बेसिकली आप लोगों को ये लॉक स्क्रीन मैगजीन का अपडेटेड वर्जन देखने को मिलता है। ग्लैंस फॉर रियलमी अगर आपके डिवाइस में अवेलेबल है फिर भी आप लोगों को लॉक स्क्रीन मैगजीन सेक्शन के अंदर जो क्रोशियल वॉलपेपर है उसका सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इस सिस्टम लॉन्चर के अपडेट के अंदर। बेसिकली अब रियलमी के जो भी फ्लैगशिप डिवाइसेस हैं उनसे Realme glance for Realme को रिमूव करके जो क्रोशियल वॉलपेपर है इस फीचर्स को प्रोवाइड करवा देगा। और होम स्क्रीन सेक्शंस के अंदर आप लोगों को app drawer setting and crucial wallpaper के जो नए फीचर्स हैं इस अपडेट के अंदर देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों बात की जाए अगले फीचर के बारे में तो वो आपको देखने को मिलेगा सेटिंग के अंदर। आपने सिस्टम सेटिंग को ओपन करना है, एक्सेसिबिलिटी की सेटिंग को ओपन करो, इंटरेक्शन सेक्शन के अंदर आपको स्विच एक्सेस का जो फीचर्स है वो देखने को मिल जाएगा। बेसिकली इस फीचर्स की मदद से जो भी डाटा आपके मोबाइल फोन के अंदर होगा वो आप लोग अपने पीसी, अपने टैबलेट या किसी भी और डिवाइस के अंदर सिंपली वन क्लिक से एक्सेस कर सकते हो। सिंपली आप लोगों ने स्विच एक्सेस जो इस फीचर्स को एनेबल करना है एंड इसके बाद जितना भी आपके स्मार्टफोन का डाटा होगा, जो भी आप लोग टेस्ट अपने स्मार्टफोन में फिल करोगे वो आपको आपके टैबलेट, आपके पीसी के अंदर भी देखने को मिल जाएगा। यानी कि एक इकोसिस्टम क्रिएट करने का जो फीचर्स है वो आपको स्विच एक्सेस जो है वो देखने को मिलता है। एंड इस अपडेट के अंदर आपको ये फीचर्स जो है एक्सेसिबिलिटी के सेक्शन में अभी तक देखने को मिलता है। साथ में वन प्लस का जो क्लॉक विजेट है वो भी आपको इस अपडेट के अंदर वर्किंग देखने को मिलेगा। एंड अगर आप लोग विजेट का सेक्शन चेकआउट करें तो यहां पर भी आप लोगों को वन प्लस की जो क्लॉक विजेट है वर्किंग देखने को मिलती है। एंड जो यूआई है इसका काफी अच्छे तरीके से रियलमी ने रियलमी यूआई के अंदर इंप्लीमेंट किया है। एंड सिस्टम लॉन्चर के इस अपडेट के अंदर आप लोगों को साउंड एंड वाइब्रेशन सेक्शन के अंदर जो नोटिफिकेशन की साउंड का यूआई है वो भी रियलमी ने चेंज कर दिया। आप लोगों को नया यूआई देखने को मिल जाएगा। स्मूथिंग साउंड आपको अलग से देखने को मिल जाते हैं, मेलोडी साउंड आपको अलग से देखने को मिल जाएंगी और ये फीचर्स, ये नया यूआई आपको सिस्टम लॉन्चर के इस नए अपडेट के अंदर देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों बात की जाए अगले फीचर के बारे में तो वो आपको देखने को मिलेगा सेटिंग के अंदर अबाउट फोन में। और अगर आप लोग सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन का यूआई देखें तो इस अपडेट के अंदर आपको बिल्कुल न्यू देखने को मिलता है। बेसिकली आपको एक ColorOS 12 का देखने को मिलता है, लेकिन रियलमी के डिवाइसेस में भी इंस्टॉल हो जाएगा। अगर आप लोग देखें तो सबसे ऊपर आप लोगों को आपकी यूआई का लोगो, नीचे आपको वर्जन एंड जो इन्फॉर्मेशन है अपडेट की वो देखने को मिल जाएगी। वेल मुझे ये यूआई काफी पसंद है, आपको कैसा लगा ये आप लोग हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। बेसिकली आपको इस तरीके का जो यूआई है ColorOS 13 के अंदर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों इस अपडेट के अंदर आपको सिस्टम यूआई की जो परफॉर्मेंस है काफी अच्छी देखने को मिलेगी। सिस्टम का जो लैग देखने को मिलता है, जिटरीनेस देखने को मिलती थी, वो भी आपको इस अपडेट के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। App opening, app closing speed आपको काफी अच्छी देखने को मिलती है एंड साथ में जिटरीनेस था वो भी इस अपडेट के अंदर आपको देखने को नहीं मिलता। जो यूआई है काफी स्मूथ आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों ये तो बात हो गई सिस्टम लॉन्चर के नए अपडेट के बारे में एंड जो नए फीचर ऐड हुए थे वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिए। अब दोस्तों मेन बात आती है कि आप लोग सिस्टम लॉन्चर को डाउनलोड कहां से करें एंड इंस्टॉल कैसे करें। तो इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Realme system apps update Telegram channel का लिंक देखने को मिलेगा। मेक श्योर आप लोग जाकर के इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। आप लोगों को सिस्टम लॉन्चर का जो अपडेट है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जो एप्लीकेशन है वो मैं यहाँ पर शेयर कर दूंगा। एंड साथ में Realme, Oppo, OnePlus device की जितनी भी ऑफिशियल सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट है वो सबसे पहले आपको इस Telegram Channel में देखने को मिल जाते हैं। तो मेक श्योर आप लोग जाकर के इस Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। तो फाइनली दोस्तों इतना इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, नीचे आपको लाकर का बटन देखने को मिलेगा, चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो। हम मिलेंगे आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।